हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट वेलकम है। फ्रेंड्स, आज मैं भिंडी मलाई की रेसिपी लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स, भिंडी मलाई बनाने के लिए मैं ये भिंडी ले ली हूँ, अच्छे से धुल ली हूँ, इसको मैं कट कर लूँगी। तो मैं इस तरीके से कट की हूँ, देख सकते हैं आप, ये साइज़ में यही रखी हूँ, इससे बड़े साइज़ में भी आप कट कर सकते हैं। अब इसे हल्का सा फ्राई करना है, जिसके लिए हमें थोड़े से oil की ज़रूरत है। थोड़ा सा oil लीजिए, गर्म हो जाए फिर इसको हल्का सा आप भून लीजिए भिंडी को। तो हल्का सा फ्राई दो तीन मिनट करेंगे, उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए मैं निकाल दे रही हूँ। अब सेम कढ़ाई में oil गरम करके और उसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कट करके मैं डाल दी। इसकी करूँगी मैं भुनाई, कलर चेंज हो जाने तक फ्रेंड्स। इसमें मैं डालूँगी चार से पाँच कटा हुआ लहसुन। इसको आप क्रश करके भी डाल सकते हैं, लहसुन को मैं काट करके डाली हूँ। और इसको भुनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो इधर देख सकते हैं फ्रेंड्स, कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। ये एक बड़े साइज़ का टमाटर था जिसको बारीक कट कर ली थी मैं। तो फ्रेंड्स, इसमें हम नमक डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। आप जितना नमक खाते हो उतना ही डालिए। तो देख सकते हैं इधर टमाटर अच्छे से गल गया है, मैं कवर कर दी थी। दो मिनट लो फ्लेम पे ही टमाटर अच्छे से गल गए। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड की हूँ और उसमें डालूँगी हल्दी और डालूँगी धनिया। इसमें मसाले ज़्यादा नहीं डालिएगा, इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं। और ज़ीरा पाउडर डाली हूँ, हाफ़ हाफ़ स्पून सब डाल रही हूँ। और कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी मैं डाल दी। अब इस, इसमें डालूँगी तीन इसमें हरी मिर्च कट करके डाल दी हूँ फ्रेंड, बीच में से कट लगा के इसको डाली हूँ। अब इसको ढक के भुनाई करूँगी मसाले को। बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे मसाला भुना है कि नहीं, और थोड़ा पानी अगर कम लगेगा तो थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा दे के और उसकी भुनाई करेंगे मसाले की। तो देख सकते हैं अच्छे से मसाला भुन रहा है। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड की थी, बहुत थोड़ा सा। अब इसमें हम भिंडी जो भून के रखी थी, जो फ्राई करके रखी थी, उसको डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिलाऊँगी ताकि मसाले और भिंडी अच्छे से मिल जाए और इसको कवर करके कुक करूँगी।
तो इधर भिंडी बहुत अच्छे से भून रही है। इसको टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा क्योंकि हल्का सा भून तो पहले ही गया था। अब ये मसालों के साथ भून रहा है फ्रेंड्स, और कवर करके हम इसकी भुनाई करेंगे अभी। तो पूरे पंद्रह मिनट हो गए थे भूनते हुए भिंडी को। लो फ्लेम पे ही मैं भुनी थी। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया। धनिया की पत्ती मैं डाल दी हूँ। इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा garam masala powder. इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी और इसमें हम cream डाल देंगे। cream या फिर दूध के ऊपर जमी हुई मलाई आपके पास हो वो भी डाल सकते हैं। चार बड़े चम्मच इसमें आप डाल दीजिए और इसको मिक्स कीजिए। cream डालने के बाद आप ज़्यादा देर तक इसको फ्लेम पे नहीं रखिएगा, बस एक से दो मिनट तक ही फ्लेम ऑन रखिएगा। अब इसे हम दो मिनट के लिए बस कवर करके रख देंगे। दो मिनट के बाद आप फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए फ्रेंड्स। ये दो मिनट हो गए थे, मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दी थी। देख सकते हैं ये देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खुशबू भी वो बहुत अच्छी आ रही है सब्ज़ी से। अब इसको हम सर्व करते हैं। ये खाने के लिए बिल्कुल भी रेडी है। तो इधर मैं सर्व कर दी हूँ सब्ज़ी को, ऊपर से धनिया की पत्ती और थोड़ा सा cream से गार्निश की हूँ। और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, दिल कर रहा है अभी खा लें। ये पूरी पराठे रोटी सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती है। ये बच्चे बड़े हो सभी को बहुत सब्ज़ी पसंद आएगी। अगर आप नहीं बनाए हो तो एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।